नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग उत्तर प्रदेश टीजीटी एग्जाम के सामाजिक विज्ञान के सिलेबस के बारे में बात करेंगे। इसमें हम लोग चार विषयों, Geography, History, उसके बाद आपका Economics हो जाएगा, ठीक, उसके बाद पॉलिटी, इन चारों सब्जेक्ट के सिलेबस के बारे में हम लोग आज डिटेल से बात करेंगे। और दोस्तों, जो पुराना वीडियो हमने क्वालिफिकेशन का बनाया था, इसमें आपका जो भी सब्जेक्ट ग्रेजुएशन में है, इन्हीं दो विषयों के साथ आप ये टीजीटी का पेपर दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो इसमें सबसे पहले हम लोग भूगोल की बात करते हैं, इसका सिलेबस के बारे में। भूगोल में पहले आपका भौतिक भूगोल है, ठीक, भौतिक भूगोल दिया है, जिसके अंतर्गत हमें सौरमंडल, सौरमंडल की उत्पत्ति और सौरमंडल में पृथ्वी की आकृति एवं गतियाँ, पृथ्वी की गतियों के प्रभाव, सूर्य ग्रहण एवं चंद्र ग्रहण, अक्षांश देशांतर का निरूपण, ठीक है, ग्लोब पर किसी स्थल की अवस्थिति का निर्धारण किस प्रकार से करते हैं उसके बारे में हमें जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद स्थानीय एवं प्रमाणिक समय का निर्धारण, ठीक है, फिर उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखाएं क्या होती हैं उनके बारे में हमें जानकारी प्राप्त करना है। फिर अनुरेखण एवं महत्व, ठीक, इसके बाद भौतिक भूगोल के अंतर्गत ही हम लोग स्थल मंडल की बात करेंगे। स्थल मंडल के अंतर्गत हम चट्टानों के बारे में अध्ययन करेंगे, उसकी उत्पत्ति की किस प्रकार से होती है एवं उसका प्रकार क्या क्या होता है, ठीक है, ज्वालामुखी की क्रिया, ज्वालामुखी के प्रकार, ठीक है, एवं विश्व वितरण, ठीक है, ज्वालामुखी की कौन कौन सी क्रियाएं होती हैं और ज्वालामुखी के प्रकार कौन कौन से होते हैं और उनका वितरण हम लोग इसके अंतर्गत देखेंगे। उसके बाद हम लोग भूकंप उत्पत्ति एवं विश्व वितरण, भूकंप किस प्रकार से उत्पन्न होता है, कौन कौन से कारण इसमें कार्य करते हैं, इसका अध्ययन करना है। फिर उसके बाद महाद्वीपों और महासागरों का वितरण, महाद्वीपों और महासागरों का वितरण इसके इसमें पढ़ना है। उसके बाद पर्वत पर्वत एवं उनके प्रकार, फलित पर्वतों का विश्व के प्रमुख पठार एवं उनके प्रकार, ठीक है। उसके बाद आगे हम लोग देखेंगे मैदान एवं नदी घाटियाँ, ठीक है। उसके बाद इसमें अपरदन एवं अपक्षय प्रक्रियाएं, अपरदन एवं अपक्षय प्रक्रियाओं पढ़ेंगे। उसके बाद डेविस का अपरदन चक्र, डेविस महोदय जी ने जो नदी अपरदन चक्र संबंधी जो संकल्पना दी है उसके बारे में जानकारी इसमें प्राप्त करना है। नदी घाटी की निम्नीकरण प्रक्रिया, जल अपरदन द्वारा विभिन्न चरणों में निर्मित भू आकृतियाँ, ठीक है, चाहे वो जलप्रपात नदी किस प्रकार से बनाती है, वी आकार की घाटी कब बनाती है, ठीक, और बाढ़ का मैदान कब बनाती है, डेल्टा कब बनाती है, ये सब देखना है। फिर समुच्च रेखाएं एवं समुच्च रेखाओं द्वारा प्रमुख स्थल आकृतियों की पहचान, ठीक है, कंटूर लाइन्स का भी इसमें अध्ययन करना है। उसके बाद वायुमंडल हम, हमें पढ़ना है, ठीक है, atmosphere, atmosphere के अंदर हम पढ़ेंगे वायुमंडल की संरचना किस प्रकार से है, सूर्यताप एवं उसके उसे प्रभावित करने वाले कारक, ठीक, तापमान का क्षैतिज वितरण एवं ऊर्ध्वाधर वितरण, तापमान विलोमता, ठीक, ऊंचाई के साथ साथ का बढ़ने पर तापमान जो घटने की सामान्य दर होती है, कभी कभी ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ने लगता है, उसे देखना है। वायदा पेटियां एवं सनातन पवनें, ठीक है। उसके बाद महत्वपूर्ण स्थानीय पवन के बारे में अध्ययन करना है। उसके बाद वर्षण की प्रक्रिया, वर्षा, पाला, कोहरा आदि, संवाहनिक धरातली एवं चक्रवाती वर्षा, ये देखना है। उसके बाद विश्व के जलवायु प्रदेश, दैनिक, ठीक, मौसम मानचित्र में प्रयुक्त संकेतों की पहचान करना है। जो दैनिक समय में जो मौसम में परिवर्तन होता है उसके भी हमें देखना है, ठीक है। उसके बाद जलमंडल, ठीक, जलमंडल के हम अंतर्गत हम लोग देखेंगे महासागरों का उच्चावच, जिस प्रकार से धरातल पर ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं और झीलें हैं, उसी प्रकार से महासागर के अंदर भी कटके हैं, उसके बाद गर्त हैं, ये सब उनका इसके अंतर्गत अध्ययन करना है। फिर महासागरीय तापमान, ठीक, महासागर जो तापमान है किस प्रकार से नीचे जाने पर घटता है वो देखना है। फिर उसके बाद एवं लवणता, महासागरीय धाराएं, उत्पत्ति, प्रवाह, दिशा, जैसे किस महासागर में कौन सी धारा बह रही है, उसकी उत्पत्ति कैसे हो रही है, उसकी दिशा क्या है, उसका अध्ययन करना है। यह जलवायु प्रभाव, उस पर जलवायु का क्या प्रभाव पड़ता है, ये भी इसमें अध्ययन करेंगे। ज्वार भाटा प्रक्रियाएं एवं उत्पत्ति के सिद्धांत, जो ज्वार भाटा होती हैं वो मतलब किस किस कारण से उत्पन्न होती है, उसका कार्य क्या होता है, उससे लाभ क्या होता है, इसका अध्ययन इसके अंतर्गत करेंगे। फिर उसके बाद जैवमंडल, ठीक, जैवमंडल में आपका इसमें इसकी संरचना किस प्रकार से है, वनस्पति के प्रकार एवं विश्व वितरण तथा संबंधित वन्य जंतु भाग, संबंधित वन्य जंतु भाग मतलब जो वन्यजीव अभ्यारण्य है उसके बारे में अध्ययन करना है। इसके बाद मानव भूगोल का पोर्शन आ जाता है। तो मानव भूगोल के अंतर्गत सबसे पहले इसमें देखेंगे मानव पर्यावरण अंतर संबंध, जो मानव पर्यावरण अंतर संबंध है, ठीक, उसको देखना है, आ, उसका जो सिद्धांत है वो देखना है। विवेचन रेडजेल, जो रेडजेल महोदय जी का जो निश्चयवाद है उसका अध्ययन करना है। फिर उसके बाद डेविस, शैम्पूल, हंटिंगटन, ठीक, वाइडल डी ला ब्लांश, ब्रुन्स एवं ग्रिफिथ टेलर के मत। जैसे शैम्पूल महोदय ने कहा है कि मानव जो है पृथ्वी की एक उपज है, ठीक है। उसके बाद आप हंटिंगटन महोदय से आप इनका जो जलवायु सभ्यता नामक पुस्तक है मानव भूगोल संबंधित इन्होंने बात कही है। और ब्लांस महोदय ने संभववाद से संबंधित जो भी संकल्पना दी है उसका भी अध्ययन करेंगे। ब्रुन्स भी संभववाद से संबंधित हो जाएंगे। और ग्रिफिथ टेलर महोदय जैसे आपका रुको जाओ निश्चयवाद इनका है ना, नवनिश्चयवाद संकल्पना ग्रिफिथ टेलर महोदय जी का, इसका भी अध्ययन इसके अंतर्गत करना है। फिर उसके बाद विश्व में जनसंख्या का, जनसंख्या वृद्धि एवं वितरण का विवेचन करना है, ठीक है। आ, मतलब विश्व में जनसंख्या जो वृद्धि का कारण है क्या है, उसका वितरण है, वो भी देखना है। इसका मानव प्रजातियाँ, ठीक है, विश्व में जो भी मानव प्रजातियाँ हैं उसके बारे में अध्ययन करना है। उसके बाद विश्व की प्रमुख मानव प्रजातियाँ काकेसियस, मंगोलाइड के लक्षणात्मक भेद एवं वितरण, ठीक है, इसका अध्ययन करना है। फिर उसके बाद विश्व की आदिम जातियाँ एवं तत्संबंधी निवास से अंतर संबंध, जो आदिम जातियाँ हैं, चाहे वो बुशमैन हो गए, एस्किमो हो गए, किर्गिज हो गए, मसाई हो गए, सेमांग हो गए, इनके विशेष संदर्भ में इनका जो आवास है वो देखना है, वो वो किस प्रकार से वहाँ पर रहते हैं, किस प्रकार से अपना भोजन बनाते हैं, किस प्रकार से उनका रहन सहन है, ये सब उनका अध्ययन करेंगे और किस क्षेत्रों में पाए जाते हैं। जैसे मान लीजिए बुशमैन आपके कालाहारी हो जाएंगे, एस्किमो आपके ग्रीनलैंड कनाडा में हो जाएंगे, ठीक, किर्गिज कजाकिस्तान हो जाएंगे। इसी प्रकार से सभी का अध्ययन इसके अंदर करना है, ठीक है। इसके बाद हम लोग मानव अधिवास के बारे में अध्ययन करेंगे। इसमें प्रमुख प्राकृतिक प्रदेशों में ग्रामीण अधिवास के स्वरूप एवं पर्यावरण से संबंध, ठीक है। उसके बाद आपका हो जाएगा विश्व के प्रमुख विराट नगर अवस्थी एवं महत्व। विश्व के जो बड़े बड़े नगर हैं उनका क्या महत्व है, उनकी अवस्थी कैसी, उसके बारे में अध्ययन करना है। आर्थिक भूगोल के अंतर्गत हम लोग विश्व की प्रमुख फसलों का भौगोलिक विवेचन, इसमें चावल, गेहूं, कपास, गन्ना, चुकंदर, चाय, कहवा एवं रबर, विश्व में मत्स्य आहरण मतलब मत्स्य भोजन के लिए जो करते हैं, फिर वन दोहन एवं दुग्ध उत्पादन, प्रमुख ऊर्जा एवं खनिज संसाधन, इसके अंतर्गत कोयला, पेट्रोलियम, लौह अयस्क, मैग्नीज, बॉक्साइट एवं तांबा। विश्व में प्रमुख औद्योगिक अवस्थी के बारे में जानकारी प्राप्त करना, जिसमें के कारक एवं वितरण, लौह इस्पात, सूती एवं कृत्रिम वस्त्र, कागज, तेल शोधन, प्रमुख औद्योगिक प्रदेश, उत्तरी पूर्वी संयुक्त राज्य, किंकी, रूर यूक्रेन, कैंटन, शंघाई, यांगयांग, ब्राजील पठार के केपटाउन, नेटाल, विश्व के प्रमुख व्यापारिक मार्ग एवं पत्तन के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। इसके बाद भारत की स्थिति के अंतर्गत हम लोग भारत भूगोल के अंतर्गत उसका विस्तार, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं एवं इससे संबंधित भू समस्याओं के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। इसके बाद हिंद महासागर एवं उसका आर्थिक और सामरिक महत्व, धरातली स्वरूप, जल जल प्रवाह, मानसून की उत्पत्ति एवं विशेषताएं, जलवायु प्रदेश, मिट्टियां एवं उनका जलवायु एवं प्राकृतिक वनस्पति से अंतर संबंध, निर्वनीकरण, बाढ़ एवं मिट्टी अपरदन की समस्याएं एवं उनके समाधान, कृषि खाद्यान्न उत्पादन, प्रगति एवं समस्याएं, हरित क्रांति, श्वेत एवं नीली क्रांति, नील क्रांतियाँ, प्रमुख फसलें चावल, गेहूं, गन्ना, दलहन, तिलहन, चाय के भौगोलिक वितरण एवं उत्पादन प्रवृत्ति, खनिज संसाधन एवं उनके दोहन से जुड़ी समस्याएं, ठीक है।
एवं उसका समाधान, कोयला एवं खनिज तेल का भौगोलिक वितरण एवं उत्पादन, ठीक है। ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत के रूप में हम लोग अन्य कौन सी ऊर्जा का उपयोग कर सकते हैं उसके बारे में जानेंगे। उसके बाद बहुउद्देशीय योजनाएं एवं उनसे जुड़ी पर्यावरणीय समस्याएं, ठीक है। वस्तु निर्माण उद्योग, लौह इस्पात, वस्त्र, चीनी, कागज, सीमेंट, ठीक है। उसके बाद एवं अल्युमिनियम उद्योगों की अवस्थिति एवं वितरण प्रतिरूप, ठीक है। उसके बाद जनसंख्या वृद्धि एवं वितरण, जनसंख्या जनित समस्या, परिवहनों के साधन, विदेशी व्यापार, प्रमुख नगर एवं बंदरगाह, इसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। आगे हम लोग इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके अंतर्गत सबसे पहले हमें पूरा ऐतिहासिक संस्कृतियाँ एवं पूर्व पाषाण युग, मध्य पाषाण युग, नवपाषाण युग, इनकी प्रमुख विशेषताएं, प्राचीन युग के अंतर्गत सिंधु घाटी सभ्यता प्रमुख विशेषताएं, वैदिक काल, पूर्व वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल, राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक एवं आर्थिक जीवन, धार्मिक आंदोलन, जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म, भागवत धर्म और शैव धर्म, मौर्य काल, राजनीति, इतिहास, समाज एवं संस्कृति, गुप्त राजवंश, राजनीति इतिहास और समाज एवं संस्कृति का अध्ययन करेंगे। इसके आगे चोल वंश प्रशासन, भारत में इस्लाम का आगमन एवं प्रभाव, आक्रमण एवं प्रभाव, ठीक है। उसके बाद दिल्ली सल्तनत की स्थापना। इसके आगे हम लोग इसके अंतर्गत हम लोग कुतुबुद्दीन ऐबक का योगदान देखेंगे, किस प्रकार से कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपना योगदान दिया था दिल्ली सल्तनत को बसाने में। फिर उसके बाद इल्तुतमिश का मूल्यांकन हम लोग करेंगे। फिर उसका बलबन का जीवन चरित्र और उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी की उपलब्धियाँ, तुगलक वंश के अंतर्गत गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। उसके बाद तैमूर का आक्रमण, बहमनी साम्राज्य के बारे में अध्ययन करना है। फिर सैयद एवं लोदी वंश, मुगल वंश, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब का अध्ययन करना है। छत्रपति शिवाजी, ठीक है, जीवन चरित्र एवं उपलब्धियां आधुनिक भारत, इसमें हमें अठारह सौ अट्ठावन से 1950 की घटना के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। फिर उसके बाद सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का कारण क्या था उसको उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद स्वरूप एवं परिणाम, उसका क्या स्वरूप था और क्या परिणाम निकला। फिर उसके बाद उन्नीसवीं शताब्दी में भारतीय पुनर्जागरण तथा सामाजिक धार्मिक आंदोलन किस प्रकार से हुए थे उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद राष्ट्रीय आंदोलन में महात्मा गांधी का योगदान देखना है। फिर उसके बाद स्वतंत्रता की प्राप्ति तथा विभाजन के बाद भारत, मतलब उसके बाद भा, का भारत कैसा था सन 1950 ईस्वी तक, ये सब अध्ययन करना है। उसके बाद आपका अर्थशास्त्र आ जाता है, ठीक है। Economics के अंतर्गत हम लोग देखेंगे सबसे पहले आर्थिक सिद्धांत जो है उसके अंतर्गत ये देखेंगे इसमें क्या है, अर्थशास्त्र, परिभाषा एवं प्रकृति देखना है, फिर स्थैतिक एवं प्रायोगिक विश्लेषण, फिर उसके बाद अणु एवं व्यापक विश्लेषण, मांग का नियम एवं मांग के लोच की माप की जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद उपयोगिता आ जाएगा, ठीक, उपयोगिता विश्लेषण, ठीक। उसके बाद तटस्थ वक्र द्वारा उपभोक्ता का संतुलन किस प्रकार से किया जाता है ये जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद आय प्रभाव, कीमत प्रभाव, प्रतिस्थापना प्रभाव, प्रगत प्रगटित अधिमान, ठीक है। उसके बाद परिवर्तनशील अनुपातों का नियम एवं पैमाने का प्रतिफल नियम, उत्पादन फलनकार, ठीक, फलनकार, समुत्पाद वक्र विश्लेषण, माल्थस एवं अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत, ये सब जानकारी प्राप्त करना है। फिर उसके बाद कीमत निर्धारण के सिद्धांत के अंतर्गत हम हम लोग को परंपरावादी एवं आधुनिक पूर्ण स्पर्धा एकाधिकार एवं एकाधिकृत प्रतियोगिता में फर्म का साम्य किस प्रकार से वो समानता स्थापित करने हैं उसका अध्ययन हमें करना है। फिर उसके बाद हमें vitaran ka kendriy sidhdhant ये देखना है। इसके अंतर्गत हमें रिकार्डो का आधुनिक लगान सिद्धांत, ब्याज का नव परंपरावादी एवं कीन्स का सिद्धांत देखना है, प्रोफेसर नाइट का लाभ सिद्धांत, पूर्ण एवं अपूर्ण प्रतियोगिता में मजदूरी निर्धारण देखना है, फिर मुद्रा एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, मुद्रा की मांग एवं मुद्रा की पूर्ति के बारे में देखना है, फिर मुद्रा का मूल्य, फिशर तथा कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय समीकरण, मुद्रा स्फीति, संस्फीति एवं मुद्रास्फीति वर्तमान भारतीय मौद्रिक प्रणाली ये देखना है। फिर व्यापारिक बैंकों की आधुनिक प्रवृत्तियों के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। फिर शाखा निर्माण, केंद्रीय बैंक के कार्य, साख नियंत्रण के परिमाणात्मक एवं गुणात्मक तरीके किस प्रकार से ये, जा, ये जानकारी प्राप्त करना है। इसके बाद अल्प विकसित अर्थव्यवस्था में मौद्रिक नीति के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। इसके बाद हम लोग आगे अंतर्राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के बारे में, इसके अंतर्गत हम लोग तुलनात्मक एवं लागत सिद्धांत, स्वतंत्रता व्यापार एवं संरक्षण की विधियाँ, व्यापार की शर्तें, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। उसके बाद विनिमय दर, क्रयशील समता सिद्धांत एवं भुगतान संतुलन सिद्धांत के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद व्यापार शेष एवं भुगतान भुगतान शेष असंतुलन के कारण एवं समाधान के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, एशियन विकास बैंक, विश्व व्यापार संगठन, राजस्व एवं रोजगार सिद्धांत, निजी एवं सार्वजनिक वित्त, अधिकतम सामाजिक कल्याण सिद्धांत, ऐच्छिक विनिमय सिद्धांत, कर एवं आर्थिक प्रभाव के कारण सिद्धांत, कर एवं शुल्क विशेष निर्धारण, ठीक है, कर निर्धारण।
उसके बाद कर देय क्षमता, करों में न्याय, कराघात एवं करापात के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। इसके आगे करा, कर भार के सिद्धांत क्या है ये देखना है। सार्वजनिक व्यय के उद्देश्य एवं सिद्धांत, हीनार्थ प्रबंधन, सार्वजनिक ऋण भार एवं शोधन, ठीक है। उसके बाद राजकीय नीति केंद्र एवं राज्य सरकारों के आय व्यय स्रोत के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। उसके आगे परंपरावादी एवं कीन्स का रोजगार सिद्धांत, आर्थिक प्रणालियाँ, पूंजीवाद, समाजवाद एवं मिश्रित अर्थव्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। उसके आगे भारतीय अर्थव्यवस्था एवं आर्थिक विकास के अंतर्गत हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषताएं, गरीबी एवं विकास, जनसंख्या प्रवृत्ति एवं जनसंख्या नीति, राष्ट्रीय आय का वितरण एवं संरचना, भूमि सुधार, लघु एवं सीमांत कृषक, कृषि की सीमाएं एवं समाधान, कृषि विपणन, ठीक है, अल्प रोजगार की समस्या, दृश्य एवं अदृश्य बेरोजगारी, कारण एवं समाधान के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। इसके बाद हम लोग औद्योगिकरण की समस्याएं, इसमें क्या है, नई औद्योगिक नीति, कुटीर एवं लघु उद्योग की समस्याएं, श्रम समस्या, श्रम संघों की भारत में भूमिका, औद्योगिक विवाद, इसके बारे में हमें जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद भारत में विदेशी व्यापार के अंतर्गत हम लोग संरचना एवं आधुनिक प्रवृत्तियों को देखेंगे। आयात प्रतिस्पर्धा, आर्थिक विकास एवं आर्थिक प्रगति, आर्थिक विकास की कमी के कारण पूंजी निर्माण, रोस्टो के आर्थिक विकास के सोपान, आर्थिक विकास के सिद्धांत, न्यूनतम प्रयास सिद्धांत, विकास के उपाय, तकनीकी के भारत में पंचवर्षीय योजनाएं, ठीक है, तकनीक के भारत में पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। इसके बाद दोस्तों अगला टॉपिक जो है आपका नागरिक शास्त्र है, ठीक है। नागरिक शास्त्र, नागरिक शास्त्र के अंतर्गत राजनीति सिद्धांत, राजनीति शास्त्र, ठीक है, परिभाषा, प्रकृति, विषय क्षेत्र एवं राज्य परिभाषा, ये देखना है। निर्माण तत्व, राज्य की उत्पत्ति के विभिन्न सिद्धांत, राजनीतिक अवधारणाएं, संप्रभुता, कानून एवं दंड के सिद्धांत, स्वतंत्रता, समानता, अधिकार, नागरिकता, प्रजातंत्र एवं अधिनायक तंत्र, राजनीतिकवाद, व्यक्तिवाद, उदारवाद, फांसीवाद एवं वैज्ञानिक समाजवाद का हमें जानकारी प्राप्त करना है। उसके बाद हमें राजनीतिक दर्शन के अंतर्गत प्लेटो, अरस्तु, हॉब्स, लॉक और रूसो, बेंथस और J A Mill, Karl Marx, Manu, Kautilya और गांधी के विचारों को जानना है। उसके बाद शासन एवं राजनीति के भारतीय संदर्भ में संविधान, फिर उसके बाद परिभाषा एवं वर्गीकरण, सरकार के प्रकार, संसदात्मक एवं अध्यापक, अध्यात्मक, एकात्मक एवं संघात्मक सरकार के अंग, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका एवं न्यायपालिका का अध्ययन करना है। उसके बाद निर्वाचन प्रणाली, चुनाव आयोग, चुनाव सुधार, राजनीतिक दल एवं मतदान व्यवहार, ठीक है।
भारत उसके बाद भारतीय राजनीतिक प्रणाली, गोखले, तिलक, गांधी, नेहरू, सुभाष, जिन्ना एवं डॉक्टर बी आर अंबेडकर का राष्ट्रीय आंदोलन में योगदान के बारे में जानकारी प्राप्त करना है। तो भारतीय संविधान मुख्य विशेषताएं या मौलिक अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्व, संघ सरकार, राष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद, संसद व सर्वोच्च न्यायालय, न्याय न्यायिक सक्रियता, राज्य सरकार, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, केंद्र राज्य संबंध, जिला प्रशासन, जिलाधिकारी, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण एवं पंचायती राज, भारतीय लोकतंत्र की कुस्तारित भारतीय राजनीति में जातिवाद, क्षेत्रवाद एवं सांप्रदायिकता, राजनीतिक दल, राष्ट्रीय एकीकरण की समस्या, ठीक है। उसके बाद राजनीतिक दल एवं दबाव समूह, भारतीय प्रशासन, नौकरशाही, अम्बुड्समैन, लोकपाल एवं लोकायुक्त, भारत एवं संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में हमें जानकारी प्राप्त करनी है। नीचे दिया गया है कि नोट आलोक में कि उपरोक्त चार विषयों में से प्रत्येक अभ्यर्थी को किन्हीं दो विषयों के प्रश्नों को हल करना है। तो यह था पूरा कंप्लीट डिटेल्स। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अगर आप लोगों को कोई भी सुझाव या क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यूपी टीजीटी पीजीटी संबंधित आप लोग को नोटिफिकेशन जब भी आएगा आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम आप लोग को Geography से संबंधित मटेरियल उपलब्ध एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उपलब्ध कराते रहेंगे। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।